नमस्कार विद्यार्थियों, तो ईपीएफओ EPFO की परीक्षा में जो कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं और पिछली भर्ती परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, वो हम आपको कराएंगे। जो प्रश्न ईपीएफओ के पहले भी AO, EO, APFC में पूछे जा चुके हैं। ठीक, चलिए इन क्वेश्चन को देखेंगे। देखिए प्रश्न है 2000 ईपीएफओ 2021 का प्रश्न है, असंसाधित निर्विष्ट आंकड़ों इनपुट डेटा को उपयोगी सूचना में परिवर्तित करने के लिए सभी कंप्यूटरों द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी मूलभूत प्रचालन निष्पादित नहीं किया जाता है? कौन सा नहीं किया जाता है? तो यह है, इसमें कौन सा आपका स्विचिंग होगा आंसर नंबर सी। प्रश्न 2000 ईपीएफओ 2021 में आ चुका है ये। अगला देखें, ये भी 2021 का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी अत्यधिक तीव्रगामी है और सीपीयू एवं मुख्य मेमोरी के बीच उच्च वेग बफर के रूप में कार्य करती है? तो उस आंसर इसका है cache memory. Cache memory cache memory अत्यंत तीव्रगामी होती है और सीपीयू एवं मुख्य मेमोरी के बीच उच्च वेग बफर के रूप में काम करती है। इसका प्रयोग प्रोसेसिंग के दौरान बार-बार उपयोग में होने वाले डेटा व निर्देशों को अस्थायी तौर पर लोड करने के लिए किया जाता है। तो ये आपका डी ऑप्शन सही है। अगला है, कौन सा वेब ब्राउज़र नहीं है? वेब ब्राउज़र कौन सा नहीं है इसमें बताना है। ये भी 2021 का प्रश्न है ईपीएफओ के। तो इसमें आपका सी है, फेडेरा। फेडेरा होता है, ये वेब ब्राउज़र नहीं है। इंटरनेट एक्सप्लोरर, फायरफॉक्स और गूगल क्रोम वेब ब्राउज़र हैं, जबकि फेडोरी एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम, ये के सर्च इंजन है, ये फायरफॉक्स है, इंटरनेट एक्सप्लोरर है और फायरफॉक्स है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा वन जीबी सूचना को निरूपित करता है? वन जीबी सूचना को कौन निरूपित करता है? तो आपका आंसर है, ये तो इजी प्रश्न था, एक हज़ार चौबीस एम बी, तो सरल प्रश्न है, हाँ, ये जो ये आया था एक हज़ार चौबीस एम बी, ठीक है, एम बी होता है, बाकी एक हज़ार के बी, टी बी, पी बी नहीं, एम बी। अच्छा, अगला है, कौन सी भाषा अनुवादक नहीं है? भाषा अनुवादक कौन सा नहीं है? देखिए भाषा अनुवादक इसमें असेंबलर है, इंटरप्रेटर है, कंपाइलर है, लिंकर नहीं है। लिंकर जो है आपका भाषा अनुवादक नहीं है। दिए गए इस तरह से विकल्पों में लिंकर एक भाषा अनुवादक नहीं है, जबकि असेंबलर, इंटरप्रेटर, कंपाइलर भाषा अनुवादक की तरह काम करते हैं। इसका प्रयोग उच्च स्तरीय भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को मशीन भाषा में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। नोट कर लीजिएगा। लिंकर एक सिस्टम में ऐसे प्रोग्राम हैं जो प्रोग्राम के ऑब्जेक्ट मॉड्यूल को एक ऑब्जेक्ट फाइल में लिंक करने में मदद करते हैं। चलिए इसमें बताना है कौन सा सही है।
कौन सा सही है? Next question six number question बताना है आपको, सिक्स नंबर। अच्छा, कौन सा सही है? दो option A B C D दिए हुए हैं, इनको देखिए। ये भी आपका ई पी एफ ओ दो हज़ार इक्कीस वाले के प्रश्न है, ये इक्कीस के बाद दो हज़ार सत्रह के बताएंगे आपको। तो इसमें आपका बी, बी ऑप्शन सही है। कंप्यूटर आउटपुट की प्रयोक्ता के लिए बोधगम्य रूप में व्याख्या करता है। इंटरप्रेटर जो होता है कंप्यूटर आउटपुट की प्रयोक्ता के लिए बोधगम्य रूप में व्याख्या करता है। और ए गलत है आपका, बी भी गलत है। प्रयोक्ता के इनपुट को आउटपुट डिवाइस में परिवर्तन ट्रांसलेट कहलाता है। आउटपुट डिवाइस के प्रयोक्ता के संचार को सुगम बनाता है, गलत है। बी ऑप्शन आपका सही है, तो उसको देख लीजिएगा। पिछली भर्ती परीक्षाओं के प्रश्न जरूर देखिए इस विद्यार्थियों, कोई भी परीक्षा आप दें, क्योंकि आइडिया मिल जाता है, बहुत से क्वेश्चन फंस भी जाते हैं कुछ। सातवां, इसीलिए हम आपको ये सेट करवा रहे हैं ई पी एफ ओ का कंप्यूटर का। सातवां नंबर देखिए क्या आया था, दो एक दो हज़ार इक्कीस का ही प्रश्न है। निष्पादन किए जाने वाले परवर्ती अनुदेश पर दृष्टि रखने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा रजिस्टर का उपयोग किया जाता है? रजिस्टर का नाम पूछा गया है। Which one of the following register is used to keep track of the next instruction to be executed? तो कौन सा रजिस्टर का प्रयोग किया जाता है? तो ये होता है आपका, उस रजिस्टर का नाम है program counter, program counter, option number C. ठीक, निष्पादन किए जाने वाले परवर्ती अनुदेश पर दृष्टि रखने के लिए प्रोग्राम काउंटर रजिस्टर का प्रयोग किया जाता है। चलिए एक और प्रश्न देखेंगे, किसका, आठवां नंबर, कौन सा ऑडियो फाइल फॉर्मेट नहीं है? बताना है आपको कौन सा ऑडियो फाइल फॉर्मेट नहीं है। तो कौन सा नहीं है? M I D I, W A V, S W F या एम पी ई जी। ये आपका सी हो जाएगा। S W F, S W F जो है आपका ये फॉर्मेट, ऑडियो फार्म, फाइल फॉर्मेट नहीं है। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, ये नहीं है। ऑडियो फाइल फॉर्मेट कौन से हैं? देखिए एम I D I है और डब्ल्यू ए वी है। हो सकता है पूछ ले कौन से हैं, तो आप नोट कर लीजिएगा। एम I D I है, डब्ल्यू ए वी है, फिर है M P E G, M P E G, ठीक, और एक और है आपका double A C, double A C. थोड़ा सा हमने आपको बता दिया इसके बारे में, डबल ए सी। तो ये चार हो गए, एक दो तीन और चार, ठीक, ये आपका ऑडियो फाइल फॉर्मेट हैं। तो हो सकता है ये दे दें कौन से हैं। चलिए अगला देखेंगे।
सूचना के संचयन के लिए प्रयुक्त किसी अनुक्रमिक इलेक्ट्रॉनिक परिपथ को निम्नलिखित में से किस रूप में निर्दिष्ट किया जाता है? किस रूप में निर्दिष्ट किया जाता है? रजिस्टर, ट्रांजिस्टर, फ्लिप फ्लॉप या कैपेसिलेटर। तो इसमें आपका आंसर क्या होगा? आंसर होगा आपका सी, फ्लिप फ्लॉप। क्या? Flip flop. हाँ, सूचना के संचयन के लिए प्रयुक्त किसी अनुक्रमिक इलेक्ट्रॉनिक परिपथ को फ्लिप फ्लॉप से निर्देशित किया जा जाता है। तो आप विकल्प आपका सी होगा। ठीक, सी डी रोम क्या है? देखिए 2017 का प्रश्न आया था ये, 17 में, ईपीएफओ में 2017 में। सी डी रोम क्या है? सी डी रोम, तो इसमें ऑप्शन आपका होगा सेकेंडरी मेमोरी है ये, सेकेंडरी मेमोरी, मैग्नेटिक मेमोरी नहीं है, मेमोरी रजिस्टर नहीं है, ये नहीं है, कोई नहीं है। ए नंबर ऑप्शन आपका सही है। क्या है? सी डी रोम आपकी एक ऑप्टिकल डिस्क भी इसको कहा जाता है, एक सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है सी डी रोम, जिसका संग्रह क्षमता सामान्यता, संग्रह क्षमता हो सकता पूछ लें तो अगली इस बार तो आप 640 एम बी लिख देंगे, 640 एम बी होती है। इसको, इसके डेटा को पढ़ने के लिए लेजर बीम की आवश्यकता होती है, लेजर बीम, ये भी देखिए एक क्वेश्चन निकल के आ गया, लेजर बीम की आवश्यकता होती है इसके डेटा को पढ़ने के लिए। ठीक है, तो थोड़ा सा देख लीजिएगा ये भी चीज़ें। चलिए नेक्स्ट देखिए, डब्ल्यू ए पी किसके लिए प्रयुक्त होता है? डब्ल्यू ए पी किसके लिए प्रयुक्त होता है बताना है, तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा D, wireless application protocol. W A P का फुल फॉर्म है, क्या है? डब्ल्यू ए पी का full form wireless application protocol है। यह एक संचार प्रोटोकॉल है जो अधिकांश मोबाइल वायरलेस नेटवर्क के माध्यम से वायरलेस डेटा एक्सेस के लिए प्रयोग किया जाता है ये। ठीक है, तो ये भी 2017 का प्रश्न है। चलिए अगला आपका देखेंगे कि ब्लूटूथ तकनीक प्रबंध करती है, 12 नंबर का, ब्लूटूथ तकनीक क्या प्रबंध करती है? तो देखिए डी ऑप्शन दिया नहीं हुआ है, लेकिन इसी में से आंसर है। क्या है? ब्लूटूथ तकनीक, नंबर सी ऑप्शन सही है आपका। ठीक, कौन सा सही है? Number C. सी में देखिए क्या है, क्या प्रबंध करती है, देख लीजिए। ब्लूटूथ एक वायरलेस टेक्नोलॉजी है जिसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के बीच डाटा ट्रांसफ़र करने के लिए किया जाता है। क्या? इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के बीच डाटा ट्रांसफ़र करना है। इसकी रेंज क्षमता 10 मीटर से 50 मीटर तक होती है, ठीक है, 10 से 50 मीटर होती है। हम्म। चलिए विद्यार्थियों, ये आपका 2017 का प्रश्न आया था, ठीक है, EPFO। तो हमने आपको कुछ 12 प्रश्न बताए। आप बताइए कमेंट करके कैसा लगा आपको। पिछली भर्ती परीक्षाओं के 2021 और 17 के कुछ प्रश्न थे। अगर आप चाहते हैं और हम ऐसे ही कंप्यूटर के प्रश्न लेके आएँ तो आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक। हम इसी तरह से हम आप और आपको कंप्यूटर रिलेटेड क्वेश्चन EPFO के देंगे। तब तक के लिए नमस्कार।